कोरोना की इस घड़ी में एक और जहां लोग एक दूसरे का हाथ बटाने में लगे हैं वहीं मानफता सर्वसार होती हुई नजर आ रही है हम बात कर रहे हैं दुमका जिले के सिकारी पाड़ा का जहां एक मजदूर का सब पांच गहंटे तक पड़ा रहा और कोई उसे हाथ त कर रहने वाला युवा के क्रिसर उद्ध्योग में काम कर रहा था अचानक कड़के उसकी तबियत बिगड़ गई और वह बाहर में दम तोड़ दिया जब इसको लेने कुछ बाहन से लोक महचे तो इस घटना की जानकारी अगल बगल के छेत्रों में दिया गया और थाने मे दी गई वहीं पुलिस ने संदिक दिसब की पुष्टी करती हुए जांच के लिए चिकित्सा परवारी को दे कर करीब नीन के दो बज़े पुष्माटम के लिए बेजा और बताया कि कुछ भी कहा नहीं जा सकता है जब तक कि पुष्माटम का रिपोर्ट ना है यह कैसी मा जहान एक बताया है क्या वहार कहीं नहीं कहीं यहीं से लॉकड़ाउन में घर कहा गया अधर से बहाराए लेफितने संदंबर में आह रहां सभी आए जाजकर और शटकर आई कर आहीं है इस पहर रात में स्वया वाद था है अचानक कि सुभा में इसकी तवियत खराब होने लगी है पदाचला कि इसकी मर्ती होगी है इनका अधकान तो जो म्रीद शरीड देखके तो कुछ उसमें कोई वे से उपर से साइन सिम्टम जैसे शकीन में कुछ भी रहता है ज़िए प्रकड़ने किसी तरह के जवर जस्ती कैसे निसान जैसे बनता है देमें उस तरह कुछ नहीं है ठीक है कहीं भी कुछ तरह भी दीकर कर भी मतलब बिनन पोस्ट्मोटम के उसका कुछ आइडिया कार नहीं मतलब मुश later और दूसरा बात है कि कोई प्रतक्ष दर्सी नहीं है कि सामने मृत वेलिकी जैसे जाम मृत्ती हो रहे थी तो क्या के घटना है घटी सास लेना तकलीफ हो रहा था खासी हो रहा था जी मचला सुबर में जो करिशन का जो मृत खाना को सुझना दी गई कि बेक्टी जो 17 बदे रात से नी बीमार था उसकी मृती हो रहे इस समद्ध में और मेरे द्वारा भी उस निक्चन किया गया घटनातों का और जैसा अब फैक्ट है और कुछ इसा तो करुए तो सरावा में चर्ची थे कि मृतक करुणा पुए तो इसके लिए भी हम लोगों ने जो किस्ट किया है उसमें भी इस बिंदू पर जानके लिए जो चिकिस्टा पदा दिखाने ने उनसे अम्रूत किया